अलो एर्ट वीडियो में हमने एक क्वेशनमांग छोड़ा था और वह बड़ा सा क्वेशनमांग वह क्या था वह क्वेशनमांग यह था कि प्रिए एक्जिस्टिंग सेल जो एना वह कहां से आए है तो कुछ सोचा आपने कहां से आए है आए लवीना कुमावत, welcoming you all at score शाला अगर नहीं सोचा है तो कोई बात नहीं आजम बता देंगे अपको कि यह कहां से आए है तो जो origin of life है वो कहां से हुआ है pre-existent cell जो थे वो कहां से आए भई हम तो आगए ठीक है हवा हमारे parents कहा है और अगर वो हमारे वो कहा से आई तो उस question mark Juna, वो आटेगा नहीं, वो ne वो बिल्कुल नहीं आटेगा या से यह question mark Juna, यह तब तक नहीं हटेगा, जड़ते हमाने पता नहीं चल जाता कि जो pre-existing cell था जो pre-existing species थी, जो first species थी वो कहा से आई तो जैसा कि हमें बोला जाता है कि हमें भगवान ने बनाया है, साइंस इस्टीस को बिलकुल नहीं मानता है, ठीक है भगवान है, हम मानते हैं भगवान है, रहे तो सुपर नैच्छरल पावर, जिसकी वज़े से ये सारी जो आर्थ है न वो प्रॉपर चल रही है, जनरेशन नेक्स्ट होती गई, होती गई, होती गई, होती गई, और आज की लेट में हम है, तो ये सारी चीज़े जो है, अगर चलो ठीक है, हम अगर उसको मान भी ले, तो आपकी प्लांट्स कहां से आए, ये भी तो living organism है, आपकी unicellular organism कहां से आए, वो भी living है, आपके सारे animals कहां से आए, ये भी living है, और भी इतनी सा species है, वो सारी कहां से आई है, भई इंसानों को तो चलो भगवान ने बेज दिया, तो क्या इन सब को भगवान ने बेजा, कि ठीके बेटा, जाओ, और जाके क्या करो, reproduction करो, और reproduction से क्या होगा, हमाई species जो बढ़ेगी, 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 और यहां पर आगे हम, ऐसा कुछ हुआ था क्या, ऐसा कुछ नहीं हुआ था, यहां जो question mark है, इसका answer अभी हम देंगे, कि यह question mark भी हटाएंगे यहां से, कि यह क्यूं हुआ था, यह सारा, यह जो pre-existing cell था, वो कहां से आया था, जो हमने इतनी सावी theories पड़ी थी न, कि हम जो है नए नहीं है, हम नए रिल्कुल नहीं है, हम pre-existing species से आया है, वो क्यूं आया है, और वो कैसे आया है, वो अभी हम देखेंगे, तो pre-existing species जो है, वो कहां से आया है, तो यह कहां से आया है, उससे पहले हमें इन भाई साप के बारे में पढ़ना पढ़ेगा, यह भी एक अच्छे scientist है, बहुत कुछ दिया था इन्होंने भी, बहुत अच्छे scientist है, JBS Helden नाम था इनका, यह जो great personality है, इनका नाम था JBS Helden, हमें इनके बारे में पहले पढ़ना पढ़ेगा, अगर आप इनको नहीं पढ़ोगे तो आप आप वहां तक नहीं पोच सकते, कि भी ठी के पहले वाली species कहां सही बताओ, तो वो जो question मा के वो टाने के लिए हमें इनके बारे में पढ़ना ही पढ़ेगा, बहुत अच्छे भाई साब है यह बहुत अच्छी personality है, इनका नाम था J.B.S. Heldon, 1929, it is born year of that scientist, British scientist थे यह, he state that the life must have arisen on the primitive earth from a collection of chemicals, मताँ इनोंने क्या state किया था, सीव आपी सीख बाचे देखो, इनोंनने क्या state किया, क्या बताया इनोंने, कि the life must have arisen, must have arisen, मताँ, confirm नहीं हमें हमें इसी, confirm एक बोल सकते है, but still, हम हमेशा hypothesis पर काम करते हैं, कि ठीके जो चीज़ हो गई है, उसको repeat नहीं कर सकते, and the second thing, यह काम हुआ होगा, हुआ होगा, क्योंकि हम वहाँ नहीं गयते, हम वहाँ पर नहीं है, हमारे पास time machine नहीं है, कि हम जाके वह देख लेंगे, कि अच्छा यह चलो ठीक है, अर्थ कैसे बन रही है, बताओ हमें, तो यह possible नहीं है, हम इसी चीज़ पर काम करते हैं, कि यह काम हुआ होगा, हुआ होगा is the hypothesis, ठीक है, उन्होंने क्या state क्या था, life must have horizon on the primitive earth, primitive earth मतब जो पहले वाली earth थी, उस पे life कैसे आई होगी, from a collection of chemicals, chemical के collection से आई होगी, life जो है वो कैसे आई, वो chemical के collection से आई है, chemical को combine करते गए, और उसकी वज़े से क्या बनी, life बनी, कैसे हुआ, तो earth हमें तो पता है, सूरज का ही एक टुकड़ा है, sun का एक टुकड़ा है, जो टूट के साइड हो गया था, तो वो कितना गरम होगा, क्या उतनी गर्मी में हम रह सकते हैं, तो हम बिल्कुल नहीं रह सकते हैं, एक टाइम के बाद क्या हो, आट बीरे दीरे दीरे, यह वाँ पर कंडेंसेशन होगा, और कंडेंसेशन होते हैं, वो जो वाटर वेपर था, वो फिर से वाटर मॉलेक्यूस में, ड्रॉपलेट्स में कंवर्ट होने लगता है, कंटिनियूसली, जॉइन होगे, क्या बनाता है, ख्लाउट्स का फॉर्मेशन कर देता है, उसके बाद होती है, बारिष चलीए, आटम्स कंवाइन इंतो इनार्गिनीक मॉलेक्यूस, आटम्स जो थे, वो इनार्गिनिक मॉलेक्यूस में कंवाइन होगे, एटम्स कंवाइन होते गए, प्रोसस तो नहीं समझ में आया कि अटम फिर और गनेक मॉलेक्यूल बने फिर बना सिंपल और गनेक कंपाउंड फिर बना कॉंपलेक्स और गनेक कंपाउंड तो यह तो भी हमाई समझ के बाहर है जलिए आजाए हमें अच्छा था एक्सपरिमेंट देखते हैं उससे आपको सारा कुछ समझ में आजाएगा बठाई होप कि आपको यह समझ में आगे होगा कि जो प्रिमिटिव अर्थ थी उसके ओपर क्या हुआ केमिकल एवॉलूशन हुआ और केमिकल के कंबिनेशन से क्या बना प्रिमिटिव सेल्स बने अब यह कैसे बने तो यह हम अभी देखेंगे चलिए प्रिमिटिव एट्मोस्फियर जो था उसमें क्या था एच्टू था एच्टू था एच्टू था एच्टू था एच्टू पानी जो है वो वाटर फॉर्म में तो रह नहीं सकता, अब जब वो वाटर फॉर्म में नहीं रहेगा, तो वो किस फॉर्म में होगा, वो वाटर वेपर की फॉर्म में होगा, पानी जो है वो कौन सी फॉर्म में, वो वाटर वेपर की फॉर्म में होगा, नाइट्रोजन, अबर मोनोकसाइड, हईडोजन शल्पाईड, तो यह सारा क्या था प्रिमिटिव एर्थ के अंदर, only, only gases थी, आया समझ में, प्रिमिटिव एर्थ जो थी, स्टार्टिंग की जो एर्थ जो आग का गोला थी, जब वो धीरे-धीरे-धीरे क्या हुआ, उसका तेमप्रेचर था वो down होते क्या उसका जो temperature था वो continuously down हो रहा था हो रहा था हो रहा था हो रहा था होते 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 क्या हुआ है उसके अंदर इतनी सारी gases present थी जब इतनी सारी उसके अंदर gases present थी जब उसका temperature down हुआ तो क्या बना small and medium sized molecules sugar purine pyramidine amino acid and lipids बने चीक है primitive earth थी चीक है हमें यह समझ में आ तो अर्थ को आग का गोला लिलो अर्थ को आग का गोला यह जो हमारी earth है वो क्या है यह है बड़ा सा आग का गोला इसको मान लो कि यह हमारी earth है और जो बड़ा असा जो है वो आग का गोला है दीरे-दीरे क्या होगा इसका temperature down होगा क्या होगा इसका temperature दीरे-दीरे क्या तो सेम वैसे जब आर्थ का टेंपरेचर हुआ डाउन, आर्थ का टेंपरेचर जैसे ही डाउन होता गया, तो क्या होगा? तो सारे जो मॉलेकुल से वो जुडेंगे और वो क्या फर्म करेंगे? तो वो फर्म करेंगे small and medium sized के sugar molecules, amino acids और lipids को फर्म करेंगे. शुगर को बनाया, प्योरिन को बनाया, lipids बन गए, amino acids बन गए, तो ये सारे चीज़े किससे बनी? ये बनी, जो अर्थ का टेंपरेचर दीरे दीरे डाउन होता गया, तो अर्थ के टेंपरेचर के डाउन होने से क्या होगा? ये जो gases के पार्टी molecules है, ये सारे molecules क्या होंगे? जुड़ते जाएंगे. अब एक चीज़ आपको याद रखनी है, कि जो primitive earth थी, उसके अंदर सबसे जादा क्या था? सबसे जादा उसके अंदर था hydrogen, उसके अंदर था, oxygen नहीं था, oxygen नहीं था ठीक है, oxygen नहीं है, life possible नहीं होगी, hydrogen बहुत जादा था, इसे भी life possible नहीं हो सकती, तो ये सारी चीज़े क्या हुआ जब अर्थ का temperature डाउन होता गया तो ये जो सारी चीज़े है ये combine होती गई और दीरे दीरे इन्होंने क्या बनाए simple form of sugar, lipids, amino acids and purines, pyramidines ये सब इन्होंने बनाए अब क्या होगा ये जो simple form of sugar है again temperature down होगा दीरे दीरे और down होगा और ये जो simple compounds है ये सारे फिल क्या होगे जुड़ते जाएंगे जुड़ते जाएंगे जुड़ते जाएंगे जुड़ते जाएंगे पर शुगर शुगर सारे molecules जुड़ेंगे एक छोटा सा शुगर का molecule था particles से यह हो सकता atoms जुड़के एक छोटादा शुगर molecule बना और वो continuous sugar के all molecules जुड़ते कर जुड़ते कर एक बड़ा sugar बना दिया उनाना है lipids में भी ऐसे हुआ lipids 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 बहुत सारे जुड़े और उनाने बना दिया fat amino acid से ये जुड़ेंगे तो क्या बनेगा protein बनेगा क्योंकि lipids से बनता है fat lipids से बनता है fat और जो हमारा amino acid होता है उससे बनता है protein amino acid से बनता है हमारा protein और हमारा जो sugar होता है उससे क्या बनता है carbohydrates तो ये नाम सुनके कुछ याद आया carbohydrates ये तो नाम हमें जाने पेचाने लग रहे है यह नहीं पर चाहने लग रहे हैं तो स्मॉल साइज़ पार्टिकल जो थे उन्होंने क्या करा सब जॉइन हुए और जॉइन होके उन्होंने क्या बना है उन्होंने लार्ज पार्टिकल्स बनाे लार्ज मॉलेकूल्स बना जिसके ल钱 था पॉली सैकराइड प्रोटीन था फेट भी था और एक था न्यूकल था नैसध राइहट नूकलिक एसड करो दो नं publishing तो कौन से नाम? DNA and RNA. DNA बना और एक बना RNA. इदोनों ही क्या है? Nucleic Acid है. Deoxyribonucleic Acid. DNA का फुल फुर्म क्या होता? Deoxyribonucleic Acid. ये भी क्या है? Nucleic Acid है. ये भी Nucleic Acid है. तो Nucleic Acids बनें. कैसे बनें? अर्थ का temperature डाउन होते गया. डाउन होते होते सारे जो मॉलेकिल से वो जुड़ते गए. और जुड़ जुड़के उन्होंने क्या बनाया? रूटीन बना, polysacurides बने, शुगर हो गया सब मिलके बने, carbohydrates, lipids मिलके बनाया, fat. ठीक है? अब जो ये DNA है, उसके बाद क्या होगा? DNA RNA बने, इसके अंदर क्या हुआ? इनको मिली energy. इन particles को मिली energy. Energy किसे मनी? Electrical sparks. Electrical sparks या lightning जो होती है, उससे क्या मिला? उनको मिली energy, जो बिजली कड़कती है, जो lightning होती है, उससे क्या मिली? इनको energy मिली, और energy मिलते है, ये किसमें convert हो गए? ये हो गए, protocells के अंदर convert हो गए, protocells जो होते हैं, protocells जो होते हैं, वो divide नहीं हो सकते थे, उनको divide होने की requirement भी नहीं थी, क्योंकि ये जो थे, ये heterotropic इनको divide होने की requirement भी नहीं थी, क्योंकि इनको leave होने की requirement भी नहीं हो पा रहते है, ये जैसे ही इनको मिली energy, energy मिलते हैं, इन्होंने बना इन्होंने बनाई, जो स्कुन से ने होगता है उस cell के अंदर ये सारे ओर्गेनल्स और नूकलियस के चो पार्टीकल्स, वो सब ऐसी बिखरे- whackरे से बहते थे तो नूकलियस ज बनायो है, और वही जो प्रोकारियोटिक चयल थे जब उनको oxygen चेकल मिलि average उहाँ उवकारियोटिक सेहिं तो पानी था यहीं तो फिर से पानी की फों में आने लग गया जो hydrogen जादा था, वो क्या हुआ, वो भी gases जो थी, सारी mix हो रही थी, तो वो जुड़ती गई, जुड़ती गई, जुड़ती गई, बहुत सारी gases जुड़ती गई, जुड़ती गई, जुड़ती गई, जुड़ती जुड़ती उन्होंने क्या बनाया, उन्होंने बनाया, sugar, purine पिरामिडीन अमीनो एसेट लिपिट्स बनाया इन्होंने बहुत सारे अब वह क्या हुआ और टेंप्रिचर डाउन हुआ फिर यह जुड़ते गए तो जुड़ते जुड़ते इन्होंने बड़े मॉलेक्यूल्स बनाये जो थे polysaccharides, protein और nucleic acid, nucleic acid जो थे वो डो टाइप के थे DNA और RNA ठीक है DNA और RNA था उसके बाद क्या बने उसके बाद बने प्रोटोसल्स उसके बाद बने हमारे क्या प्रोटोसल्स बने और यह जो प्रोटोसल्स थे उस प्रोटोसल के बाद क्या बने प्रोकेरियोट्स बने और जब प इनको मिली oxygen O2 मिली तो इससे यह क्या हो गई यह हो गई लिविंग अब जब यह लिविंग हो चुके है तो लिविंग होने के बाद तो अटमेटिकली cell division होगा ना cell division होगा और cell को divide होने के लिए जैसे कि हमने बोला कि electrical spark था जिसकी वज़े से उसको energy मिली तो जब हम बात कर रहे हैं DNA और RNA की तो DNA का तो खुद का ही होता है कि वो replicate होगा DNA तो खुद ही replicate होगा और वो खुद ही divide होगा जब DNA divide हो रहा है इसका मतलब है कि उसको electrical spark की वैसे requirement नहीं थी बट सिर हमने भी बोला कि electrical spark मिला तब यह continuous divide होते गए और इन्होंने क्या बनाया प्रोकेरियोट्स की बाद बनाया यूकेरियोट्स और यूकेरियोट्स की बाद क्या बन गए यह है हमारा chemical evolution यह सारा क्या है chemical evolution है और जब हमारा first cell यहाँ बना प्रोकेरियोट्स जो की living cell था उससे बने हमारे eukेरियोट्स और multicellular organism this is the organic evolution chemical evolution तो हमारा यहीं खतम हो गया बट जैसे हम बोले पहले अगर chemical evolution हुआ था chemicals को मिला कि हमने नए नए cells बनाए थे automatically living cells बने तो क्या आज की date में भी बन सकते है जब अगर पहले बने थे तो आज की date में क्यों नहीं बन सकते तो हमने क्या कहा कि पहले जो था वो oxygen नहीं था, पहले o2 बिल्कुल भी नहीं था जब oxygen नहीं थी इसका मतलब उस time पर यह chemicals जुड़ते गए और क्या हुआ उस time पर chemicals जुड़ने से क्या हुआ जुरते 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 उन्होंने क्या बना दिया, एक cell बना दिया, बट अब ये पॉसिबल नहीं है, क्योंको अभी oxygen है, हमारे environment में oxygen present है, मतलब ये जो chemical evolution है, ये आज की date में possible बिलकुल नहीं है, आज cells ऐसे नहीं बनते हैं, और उसके बाद जो ये हमारा organic evolution है, ये तो chemical evolution ह हमारा यहीं खतम हो गया, इसके आगे तो बढ़ा ही नहीं, इसके आगे नहीं बढ़ सकता हमारा chemical evolution, बट जब ये एक cell बन गया, living cell बना, उसके आगे का जो ये process है, ये क्या है, हमारा organic evolution है, और जो अभी भी चल रहा है, वो अभी भी occurring है, continuous चल रहा है, so I hope कि आपको ये adopted by Stanley L. Miller and Harold C. Urey in 1953, एक experiment किया गया, ये जो एक पूरा जो process था, उस process को समझाने के लिए, एक Miller's experiment हुआ था, जिसको किया था, Stanley L. Miller and Harold C. Urey ने किया था, 1953 में किया था, इन्होंने ये experiment, और इन्होंने ये बताया था, कि ये जो theory दी थी ना, उन्होंने, जो theory दी थी ये वाली जो ये पीछे वाली हमारी पूरी theory थी और जो ये हमने इन भाइसाब के बारे में बात की थी, हल्डन के बारे में बात की थी, तो ये सारे चीज़े जो थी, वो exactly सही थी, उस टाइम पे इसे ही बने थे हमारे ये cells, उसी के बाद हम बने हैं multicellular organism because of evolution, बट जो ये Miller's experiment था, ये इस चीज़ को प्रूफ करता है, ये पूरे उस process को फिर से नहीं दोहरा सकते, बट एक छोटा सा experiment कर सकते है, क्योंकि वो environment जो था, वो different था, आज की date में वो environment अर्थ पे होना possible नहीं है, तो इन्होंने क्या करा अपने lab के अंदर, थोड़ा सा कुछ उस तरह का environment का setup किया और उसे उन्होंने इस experiment से प्रूफ किया कि वो जो theory थी वो सही थी, primitive earth थी, उसके अंदर gases थी, फिटंडी होते होते बहुत सा सब मिले, मिलके उन्होंने वो protein and all सब कुछ बनाया, और last के अंदर फिर एक बना cell और उससे बने फिर prokaryotes, eukaryotes and multicellular organism चले, they assembled an atmosphere similar to that, thought or to exist on early earth over water, इन्होंने क्या करा, एक इस तरह का atmosphere create किया, जो की पहले के time पे था, जो primitive earth थी, वो atmosphere था, same वैसे ही इन्होंने atmosphere create करने की कोशिश की और उन्होंने create किया भी, this was maintained at a temperature just below 100 degree Celsius, जैसा कि हमने बोला था, जो earth का temperature था, वो क्या था, उस time पे 100 degree Celsius का नीचे था, below 100 degree Celsius था, तो इन maintaining sparks were passed, जैसे कि हमने बोला, electrical sparks को याद करें, electrical sparks आयते, lightning से, जो बिजली कड़कती है उससे, तो वो भी इन्होंने pass कर वा है, through the mixture of gases, to simulate lightning, बिल्कुल similar थी lightning के, जिस तरह के lightning हो रही थी, वैसा इन्होंने भी पूरा spark दिया, gases का mixture था, तो gases का mixture भी दिया उसके अंदर, जो earth का temperature था पहले का वही, उन्होंने यहां पर maintain किया, और इस चीज को proof किया, कि वो जो theory दी गई थी, वो बिल्कुल सही थी, अपने experiment से, यह experiment कौन सा था, अभी हम देखेंगे, इन्होंने वैसे experiment के बाद में, क्या चीज observe की, तो इन्होंने observe किया, कि वान वीक के बाद हुआ ये, तो यह किस में convert हो गया, simple compound में convert हो गया, किसका simple compound of carbon, including amino acids which make up protein molecules, amino acids में भी convert हुआ, जो क्या बनाता है, protein बनाता है, यह amino acids, lipids है, यह सारे generally किस से बने है, carbon hydrogen से बने है, तो यह सारे चीज़े जो है, वो किस से बनी थी, उस जो उन्होंने एक्सपरिमेंट किया था, उसके ने यह observe कि 15% of carbon है, वो already simple compound में convert हो चुकी है, और एक amino acid भी बन चुका है उसके अंदर, जो क्या बनाएगा, last के अंदर, वो protein molecules बनाएगा, चलिए, तो हम उस experiment को एक बार अच्छे से देख लेते, कि exactly that experiment क्या था, उन्होंने क्या करा था, एक तरफ से दिया था heat source, जो water जो ह पानी, water जो था, वो vapor की form में था, तो यह water की form में, वेपर की form में, यह water जो था, वो यहां से यहां आ गया, अब यहां पर क्या था, इस chamber के अंदर क्या था, इनके पास पूरी gases थी, कौन सी gases, जो हमने पढ़ी थी, कि भी hydrogen sulfide था, carbon monoxide था, hydrogen का excess था, oxygen नहीं थी उसके अंदर तो यह सारी gases जो थी, वो यहां दी गई, जिसमें ammonia भी था, यह सारी gases चैंबर में रखी गई, और इसको लाया गया water vapor को, जो water vapor पहले था, तो यहां से पानी गरम करके लाया गया, यहां गया हमारा water vapor, अब यह water vapor जो है, इसके अंदर मिक्स होगा, तो इसके अंदर क्या है, बहुत सारी gases है, और इसके अंदर क्या है, भी water vapor है, और इसके अंदर क्या होगा, वो जो temperature है, वो maintain किया जाएगा, कौन सा temperature, जो उस टाइम पर एर्थ का था, जबकि primitive cells बने थे, और इसके अंदर जो है, इलेक्ट्रोड्स लगाए गए गए, यह इलेक्ट्रोड्स क्या कर है, इसको ठंडा भी करना है, ठंडा करने से क्या होगा, यहां आगर याँ पह्नों ने क्या लगा है, अब यह क्या करेगा, यह इसको ठंडा करेगा, यह ठंडा करके क्या करएगा, पूरे बड़े वापस वह भाला process हुआ, क्या हुआ, अर्थी, गरम, उसके अंदर थी gases and water वाटर वेपर का मिक्षर था दीरे दीरे ठंडी हुई और साथ साथ में क्या वह एलेक्ट्रिकल स्पार्क मिलता गया तो उससे क्या बने प्रोटो सेल्स बने और दें प्रोकेरियोट्स बने तो सेम कंडिशन उन्होंने इस एक्सपेरिमेंट के अंदर हमने बता दी कि यह जो के अंदर है mixture of gases जो primitive earth में थी oxygen नहीं है अभी भी इसके अंदर hydrogen का excess है ammonia है methane है hydrogen है carbon monoxide है hydrogen sulfide है बहुत सारी gases है लेकिन इसके अंदर oxygen नहीं है तो इस chamber के अंदर इन्होंने दी तारी जो gases थी वो gases का mixture हो गया यहां से आया water vapor वो mix हो गया इसके अंदर और इन्होंने दिया इलेक्ट्रोड से क्या दिया electrical spark दिया electrical spark जो है क्या होगा electrical spark से कि यह जो molecules है ना यह सारज ammonia है जो मिथेन यह सब क्योंगे ब्रेक होगे और यह ब्रेक होगे ब्रेक होके continuously फिर से एक दूसरे से जुड़ेंगे तो क्या होगा धीरे धीरे जिस चीज़ की में requirement थी like lipids बने थे condensed हुआ condensed होती ही क्या होगा यह water जो फिर से water में convert होने लग गया और धीरे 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 जो था क्या हुआ वो जो compound वो proteins वो lipids वो सब कुछ बनना शुरू हो गया उसका formation start हो गया और वो form होके वो यहां से जाके इस तरह से बाहर यहां से निकल सकते थे आई समझ में बात आपको getting my point कि मैं क्या बता रही हूँ आपको कि इन्हों ने क्या किया वो पूरा setup हम वापस नहीं ला सकते हम उस time में जाके भी नहीं देख सकते तो इन्हों ने क्या किया Miller's experiment के अंदर क्या हुआ कि इन्होंने एक तरह का इस तरह का experiment किया जिसके अंदर उस time की जो condition थी, जो primitive earth की जो condition थी, उसको अपने experiment के अंदर, थोड़ा सा अपनी lab के अंदर उस चीज को provide करवाया गया और देखा गया कि क्या इससे living cells बनते है, क्या इससे DNA RNA बन रहा है, क्योंकि DNA तो खुदी replicate होता है, DNA तो खुदी copy हो जाता है, उसके अंदर वो quality है, कि वो अपने आपको copy कर सकता है, तो क्या ही चीजे हुई, तो definitely हुई, यह सारे चीजे इससे हुई, last के अंदर जो cold water था, जिसके अंदर और organic compounds है, जैसे हमने बोला था, कि सबसे पहले क्या बने थे, बने थे simple compounds बने थे, और यह जो simple compounds थे, इनसे क्या बना था, complex compound बने, जो simple compound थे उनसे बना आपका complex compound, complex compound बनते ही क्या हो गया, complex compound बनते ही, यहाँ पर हमारा जो chemical evolution था, जो हमारा chemical evolution था, वो stop हो गया, और इसके बाद simple life form बने, simple life form यही से शुरू हो जाती है, हमारी भी simple life form, यह हो गई स्टार्ट, और यहाँ से उसके बाद क्या बनेगा, उसके बाद बने के सबहplayer है तो यह प्रोसेस एपर के सब्सक्वराइब जी यहां का सब्सक्राइब उनको यह साना जो हाए जो है जो है कि तही दी थी यह बिलकुल सही थी तरह से ही यह बने थे यहyan the यह यह बने कमपउंट गहा इस दरह से बनेते पहले यह बने दियरे दीरे-दीरे complex बनते गए, उसके बाद हमारा prokariot cell और prokariot cell जैसी living हुआ, क्योंकि उसको oxygen मिलने लग गया था, oxygen मिलते-मिलते-मिलते जैसी वो living होने लगा, लिविंग होने के बाद क्या हुआ, continuously cell division हुआ, और दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे क्या हुआ, development होता गया, modification ह होता गया, every generation में, और last के अंदर बहुत सारी species बन गई, और आज की date में देखा जाए, तो हमारे पास variety of species है, बहुत सारी species है, और human beings के अंदर भी देखे था, हम human beings तक आते आते भी हमें कितना time लगा है, millions of years लगे है, तो evolution में time लगता है, I hope कि आपको chemical evolution, organic evolution अब अच्छे स clear होगा, और वो जो हमारा बड़ा सा question mark था, वो भी हट गया होगा, कि जो pre-existing species के हम जब बात कर रहे है, तो वो species कहां से आई है, वो जो हमारी species है, वो कहां से आई है, so I hope कि आपको ये clear होगा, अब कि जो species है, हमारी pre-existing वाली, वो कहां से आई है, और उसके बाद जब हम आ मुझेए